हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Comic Fans पर। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं डोगा उन्मूलन श्रृंखला की तीसरी कॉमिक्स डोगा न्याय, जो कि डोगा बेकाबू से नेक्स्ट है। चलिए शुरू करते हैं। संजय गुप्ता पेश करते हैं Doga Nyay Doga Unmoolan श्रृंखला भाग तीन, Raj Comics है मेरा जुनून। पिछले भाग डोगा निर्मूलक और डोगा बेकाबू में आपने पढ़ा, डोगा द्वारा एक के बाद एक ड्रग्स के गोदामों को तबाह करने से ड्रग माफिया परेशान है। इस परेशानी का एक ही हल है, डोगा की मौत। एक शख्स जो खुद को निर्मूलक कहता है, डोगा को मारने के दावे के साथ अपना प्रस्ताव ऑर्गेनाइजेशन के सामने रखता है। ऑर्गेनाइजेशन का हेड यूसुफ, जो कि ऑर्गेनाइजेशन के ड्रग्स के कारोबार में लिप्त होने के खिलाफ है, निर्मूलक का प्रस्ताव ठुकरा देता है। दूसरी ओर मोनिका लोयन जिम में सूरज का सरप्राइज बर्थडे प्लान करती है, लेकिन मोनिका की योजना सूरज के बचपन के जख्मों को हरा कर देती है और सूरज मोनिका पर बरस पड़ता है। डोगा यूसुफ की बर्थडे पार्टी में भयंकर कत्लेआम मचाता है, जिसमें यूसुफ का बेटा समीर मारा जाता है और यूसुफ बुरी तरह घायल हो जाता है। सूरज मोनिका से अपने बर्ताव के लिए माफ़ी मांगने आता है, लेकिन परिस्थिति तब और बिगड़ जाती है जब मोनिका सूरज पर डोगा के हावी होने की बात कहती है। दूसरी ओर अपाहिज हो चुका यूसुफ निर्मूलक को डोगा को मारने का कॉन्ट्रैक्ट देता है। उधर मुंबई में विभिन्न इलाकों में डोगा द्वारा कत्ल किए गए लोगों की लाशें बरामद होती है, जिनके शरीर पर गुदा होता है। यह है डोगा न्याय। अब आगे बढ़े। Police headquarters, commissioner Kamath cabin, Mumbai. आखिर यह हो क्या रहा है इंस्पेक्टर तेजा? तीन दिनों में पंद्रहवीं लाश है यह, और हर एक खून के साथ पुलिस के मुंह पर एक तमाचा मार रहा है डोगा। मरने वाले की शिनाख्त हुई? जी हाँ सर, मरने वाले का नाम बाबू यादव था, क्रिमिनल रिकॉर्ड होल्डर था, जबरन हफ्ता वसूली, अपहरण और यौन उत्पीड़न के मामलों में कुछ सालों की जेल भी काट चुका था, लेकिन सजा से छूटकर आने के बाद उसने अपराध छोड़ दिए थे। कम से कम रिकॉर्ड्स और मौजूदा रिपोर्ट्स तो यही दर्शाते हैं। बाबू यादव और पिछले सभी मरने वालों में एक समानता है सर। वह क्या, सभी क्रिमिनल रिकॉर्ड रखते थे, लेकिन अपराध से तौबा कर चुके थे। अपराध की दुनिया को छोड़कर नए जीवन की शुरुआत करने में उन सभी को यूसुफ खान ने आर्थिक मदद प्रदान की थी। इसका मतलब डोगा उन सभी के पीछे है जिनका किसी न किसी रूप से यूसुफ से संबंध रहा है। जी सर।
मतलब साफ है कि वह यूसुफ को जड़ से ख़त्म करना चाहता है। डोगा द्वारा निर्दोषों की हत्या पुलिस की नाकामयाबी है और डोगा के द्वारा जाहिर संदेश यह है Doga Nyay, हमें सीधा चैलेंज है। इससे पहले कभी उसने हत्याएं करके लाशों पर संदेश नहीं छोड़ा। न्यूज़ चैनल्स और अखबार वाले इसे मुद्दा बनाकर पुलिस को निकम्मा साबित करने पर तुले हुए हैं। मुझे डोगा चाहिए किसी भी हालत में, जिंदा या मुर्दा। लेकिन सर, डोगा को काबू करने के लिए एक पूरी फौज की ज़रूरत पड़ेगी। जितनी फोर्स चाहिए बुलवा लो, जितनी जल्दी हो सके। मुझे डोगा या तो सलाखों के पीछे चाहिए या फिर कब्र में। समवेयर इन मुंबई। मैं मैं सच कह रहा हूँ, मुझे कुछ नहीं पता। प्लीज़ मुझे मत मारो। मेरे सवालों के जवाब के सिवा तेरे मुंह से जो भी निकलेगा वह तेरे मुंह से निकलने वाली आखिरी बात साबित होगी। इसलिए उसके बाद तू जो कुछ भी बोलेगा सोच समझ कर बोलना। ल, लेकिन मैं मैं बता तो चुका हूं कि या मैं बताता हूं डोगा, बताता हूं। इस खंजर को दूर करो। पुरानी टेलीफोन एक्सचेंज बिल्डिंग में इस समय एक मीटिंग चल रही होगी। तुम जो भी जानना चाहते हो तुम्हें वहीं से पता चल सकता है। बस इससे ज़्यादा मैं कुछ नहीं जानता। भटाक। इससे ज़्यादा का पता मैं खुद लगा लूँगा। तू बस इतना करना कि ऐसी कोई हरकत मत करना कि मुझे तेरे पास दोबारा आने की ज़रूरत पड़े। न, नहीं डोगा, डोगा, अरे कहाँ चला गया? पिंगलिम पिंगलिंग पिंगलिंग। हाँ, जैसा तुमने कहा था मैंने वैसा ही कहा। हाँ, नहीं, उसे शक नहीं हुआ। अरे शक होता तो वह यह फ़ौरन मेरा यह फ़ोन मेरा भूत उठाता था। लेकिन मेरे बाकी के इनाम का क्या हुआ? ओ हाँ, तेरा अवार्ड मिलेगा, जल्द ही मिलेगा। यह क्या? ओ नहीं। ओल्ड टेलीफोन एक्सचेंज, उस फ्लोर पर रोशनी दिखाई दे रही है। शायद वही है मेरी मंजिल। वही मिलेंगे मुझे मेरे सभी सवालों के जवाब, या फिर खड़े हो जाएंगे नए सवाल। लोमड़ी, डोगा, तू लोमड़ी, तेरे यहाँ होने की उम्मीद नहीं थी मुझे, लेकिन मुझे तुम्हारे यहाँ आने की पूरी उम्मीद थी डोगा। लेकिन तुझे उम्मीद करनी चाहिए थी कि डोगा यहाँ तक ना पहुँचे। यह क्या कह रहे हो डोगा? वही जो मुझे बहुत पहले कर देना चाहिए था। भड़ाक धाएं।
हिलने की कोशिश मत करना डोगा, तुम गिरफ़्तार किए जाते हो। पुलिस फोर्स हथियारबंद, पूरी तैयारी के साथ। इन्हें मेरे यहाँ आने का पहले से ही पता था। मतलब साफ़ है, यह कोई इत्तेफाक नहीं, एक सोची समझी साजिश है। इस बार डोगा की नाक उस साजिश की गंध सूंघ पाने में नाकाम रही। कौन कर रहा है यह सब? क्या लोमड़ी? उसका यहाँ होना तो इसी बात की ओर इशारा करता है। लेकिन ऐसा करके उसे क्या हासिल होगा? भागने का कोई रास्ता नहीं है डोगा, आत्मसमर्पण कर दो। डोगा आत्मसमर्पण ज़रूर करेगा इंस्पेक्टर तेजा। जिस दिन डोगा कुछ गलत करेगा, डोगा आत्मसमर्पण कर देगा। सही गलत का फैसला कानून करेगा डोगा, और कानून ने तुम्हें ज़िंदा या मुर्दा पकड़ने का आदेश दिया है। आत्मसमर्पण करने में ही तुम्हारी भलाई है। कानून कब से डोगा की भलाई के बारे में सोचने लग गया? मेरी भलाई के बारे में सोचना छोड़ इंस्पेक्टर, अपनी सोच। अगर मैंने आत्मसमर्पण कर भी दिया तो वह पुलिस की झोली में भीख के समान होगा। अपनी काबिलियत सिद्ध करनी है तो डोगा को गिरफ़्तार करने आए हो, गिरफ़्तार करके लेके जाओ। चिम चिम चिम, ताड़ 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 ताड़। साबित करो कि सिर्फ़ अफसरों का हुक्म नहीं बजा रहे हो तुम लोग। ताड़ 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 ताड़। साबित करो कि डोगा को पकड़ने की हिम्मत और जज्बा है तुम्हारे अंदर। बेवकूफ़ो, इन बमों की सेफ्टी पिन्स इंटैक्ट है, रोको उसे, फायर। मैं इन पुलिस वालों पर गोलियाँ नहीं चला सकता, लेकिन ऐसी रहमदिली की उम्मीद इनसे करना बेकार है। इनसे पीछे छुड़ाना ही मैं एकमात्र उपाय है। हुम्फ, कड़ाक। ओ नहीं, खराब किस्मत पूरी तरह से साथ है। धड़ धड़ाक धड़ धड़ाप। उफ, लगता है एक भी हड्डी सलामत नहीं बची होगी। सर, डोगा भागने में कामयाब हो गया सर। मुझे दिखाई दे रहा है उमाकांत। इस बार बच गया डोगा। अगली बार तो ये ज़िंदा पकड़ने की कोशिश नहीं करूँगा, सीधा गोली सिर के अंदर डालूँगा। इंस्पेक्टर तेजा का भेजा घूम गया है, और जब तेजा का भेजा घूम जाता है तब वह अपराधियों की मौत बन जाता है। पुलिस ने इस पूरे एरिया को घेर रखा हो सकता है। मुझे फौरन यहाँ से निकलना होगा, वरना मुसीबत दोगुनी। ऐसी भी क्या जल्दी है डोगा? थर्ड, यह तो बस शुरुआत है। असली मुसीबत से अभी तेरा सामना हुआ ही नहीं। कौन हो तुम? मैं मैं ही तो हूँ वह जिसकी तलाश में तू मुंबई की बदनाम गलियों की खाक जान छानता फिर रहा है। अब मैं सामने हूँ तो तू पूछ रहा है कौन हूँ मैं? मैं हूँ डोगा। देख इस सूरत को, कुत्ते से मिलती है ना? और कुत्ते को जब कोई बुरा लगता है तो वह उसे काट लेता है। गुर्र, वाह वाह, हा।
राख। क्या हुआ डोगा, बुरा लग गया? चे चे चे। कुत्ते को कुत्ते की बुराई पसंद नहीं आई। चल ठीक है, कुछ ऐसा करते हैं जो तुझे पसंद आएगा। तू जानना चाहता है ना मैं कौन हूँ? बंदे को निर्मूलक कहते हैं। कुछ देर बाद तू कुछ भी कहलवाने लायक नहीं रहेगा। हा हा हा, घायल कुत्ता भौंके बिना नहीं रह सकता। मुझे पसंद है तेरा यह जोश और जुनून। तुझे पता है डोगा, मैं तेरा सबसे बड़ा प्रशंसक हूँ, क्योंकि हम दोनों काफ़ी हद तक एक जैसे हैं। तुझे किसी का खौफ नहीं है और डर किसे कहते हैं यह मैं बचपन में ही भूल चुका हूँ। समस्याओं को हल मत करो, बल्कि उन्हें जड़ से ख़त्म कर दो। मैं भी इस विचारधारा का समर्थन करता हूँ डोगा, इसलिए मैंने अपना नाम निर्मूलक रखा है। निर्मूलक यानी जड़ से ख़त्म करने वाला। लेकिन तू सिर्फ बोलता है डोगा, और मैं वाकई समस्याओं को निर्मूल करता हूँ। समस्या की जड़ कहाँ है, क्या है, बिना जाने बिना समझे तू उस जड़ को ख़त्म करने का दावा करता है। लेकिन समस्या की जड़ जितनी ज़मीन के ऊपर दिखाई देती है डोगा, उससे कहीं ज़्यादा ज़मीन के नीचे होती है, जो तुझे दिखाई ही नहीं देती। वह जड़ अपना अंश छोड़ ही देती है और उस अंश से पनपते हैं न जाने कितने ही अपराध के पेड़। अपराधी खत्म, अपराध खत्म, क्या बकवास है। अपराधी खत्म होने के बाद भी अपराध खत्म नहीं होता। वह तब तक खत्म नहीं होता जब तक कि उस अपराधी से संबंधित एक भी इंसान इस दुनिया में मौजूद है। अपराध अगर ख़त्म करना है तो पूरी तरह ख़त्म करना होगा, जड़ से। वही मैं कर रहा हूँ। यूसुफ की बर्थडे पार्टी में जिन लोगों को मैंने तेरे रूप में मारा, वे सभी अपराध के समुद्र की छोटी बड़ी मछलियाँ थीं। उन मछलियों के साथ मौजूद था यूसुफ, उस समुद्र की शार्क। एक समय में अपराध की दुनिया का गॉड फादर, जो कि अब किसी चर्च के फादर की तरह सुधरने का ढोंग कर रहा है। निर्दोष निर्दोष औरतों और मासूम बच्चों को मारकर अपराध के समुद्र की कैसी गंदगी साफ कर रहे हो तुम। मैंने कहा ना, मैं इन अपराधियों को जड़ से ख़त्म करता हूँ, इनके परिवार के साथ, ताकि कल को कोई और यूसुफ बनकर अपराध के समुद्र का ऑक्टोपस ना बन जाए। लेकिन अपनी सड़क उतारने के लिए मेरा सहारा क्यों ले रहे हो तुम? तेरा सहारा? हा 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 हा, अच्छा मजाक कर लेता है डोगा। तुझे लगता है कि यह सब मैंने तेरा रूप धरकर खुद को बचाने के लिए किया? नहीं डोगा, यह सब मैंने तुझे दिखाने के लिए किया कि असली न्याय क्या होता है। न्याय वह है जो मैंने उन अपराधियों के साथ किया, यूसुफ के साथ किया। जड़ उखाड़ने से काम नहीं चलेगा, उसे दोबारा पनपने से भी रोकना होगा। तू मुंबई का बाप कहलवाने के लायक नहीं है डोगा।
मैं यह सब बदल दूंगा। मुंबई को एक नया बाप मिलने वाला है निर्मूलक, जो न केवल समस्या की जड़ को ख़त्म करता है बल्कि उस ज़मीन को भी बंजर कर देता है जहां वह जड़ दोबारा पनप सकती है। समझ गया। क्या समझे? यही कि तेरा पागलपन अपने अंतिम स्तर को पार कर गया है और तेरे पागलपन का इलाज भी मुझे ही करना होगा। धड़ाक। गलत डोगा, मुझे उन आप आम अपराधियों की तरह समझने की भूल मत करना जो तेरे डर से लड़ाई शुरू होने से पहले ही हार जाते हैं। धड़ाक। मैं उन लोगों की तरह नहीं हूँ डोगा, मुझे तेरा डर नहीं है और यह बात तू जितनी जल्दी समझेगा तेरे लिए उतना बेहतर होगा। ठन। मुंबई को डोगा की नहीं, निर्मूलक की ज़रूरत है। यह बात तुझे और मुंबई को समझनी होगी और यह बात तुझे अच्छे से समझाने के लिए मुझे जो भी करना पड़े मैं वह मैं करूँगा। तू बूढ़ा हो गया है डोगा, तेरे रिटायर होने का वक्त आ गया है। उसके रिटायर होने में अभी वक्त है, लेकिन तुम समय से पहले जरूर रिटायर हो जाओगे। धाड़ रा का का। तू जो भी है लड़की, तुझे यह हरकत भारी पड़ेगी। मुझे मेरी हरकतें कितनी भारी पड़ेंगी यह तो नहीं पता, लेकिन तुझे तेरी हर एक हरकत इतनी भारी पड़ेगी कि तू इनके बोझ से तड़ाक कभी उबर नहीं पाएगा। तो क्या लगता है कि किसे रिटायरमेंट की ज़्यादा ज़रूरत है? फच। तुझे रिटायरमेंट की नहीं। वो वो वो। ओह पुलिस नहीं, अभी पुलिस के लफड़े में नहीं पड़ना मुझे। तुम दोनों से हिसाब अधूरा रहा, अगली मुलाकात में यह हिसाब चुकता करूंगा, यह वायदा है। उठो डोगा। तू मेरा पीछा करना कब छोड़ेगी लोमड़ी? जब तू मेरे प्यार में पागलों की तरह मुंबई की गलियों की खाक छानना बंद कर देगा। गलतफहमी में जीना छोड़ लोमड़ी, मैं तेरे पीछे। अरे रे रे डोगा, संभाल अपने आप को। डोगा, उफ, यह तो बेहोश हो गया। थोड़ा कम खाया कर डोगा, खा खाकर मुस्टंडा हो गया है। उफ, इसे उठाते उठाते तो लगता है मैं खुद दुनिया से उठ जाऊंगी। Lion gym. ठक खड़ खड़ाक, यह आवाज़ कैसी? सूरज, क्या यह तुम हो? या खुदा। नेक्स्ट, डोगा उन्मत्त क्रमशः। चलिए दोस्तों, इस कॉमिक्स में इतना ही। इस रोमांचक कॉमिक्स की कहानी जारी है अगले भाग में भी, डोगा उन्मत्त में। मिलते हैं इस कॉमिक्स के अगले भाग में, तब तक के लिए धन्यवाद।